Hello everyone, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. मैं हूँ Pragati. तो आज मैं आपके साथ एक आजियो की kurti का वीडियो share करने वाली हूँ, जिसमें कि उस kurti को मैंने डिफरेंट डिफरेंट तरीके से स्टाइल करके दिखाया है। मैंने अपने वार्डरोब से कुछ कपड़े पिक किए हैं और उन्हीं को मिक्स एंड मैच करके मैंने ये वीडियो को क्रिएट किया है। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
ये जो पिक्चर्स आप अभी देख रहे हैं ये मेरे चैनल के पुराने वीडियोस की पिक्चर्स हैं, जिसमें मैंने saree draping के वीडियोस और और भी कई kurti styling के वीडियो बनाए हैं। अगर आपने वो अभी नहीं देखे हैं और आप वो देखना चाहते हैं तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और वीडियो के एंड में भी आप चेकआउट कर सकते हैं।
Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they.
तो यहाँ पर मैं आपको kurti का ओरिजिनल लुक दिखा रही हूँ। kurti रेड कलर में है और इसके साथ ये बेल्ट भी आई थी और ये kurti मुझे काफ़ी लूज़ थी तो मैंने बेल्ट को लगा लिया है। और बेल्ट को मैं थोड़ा अलग तरीके से आपको लगाना बताऊँगी। जिस तरीके से मैं ये बेल्ट लगाऊँगी वो आगे से ऐसी लगेगी जैसे कि हमने बो बनाया हुआ है। ये kurti कॉटन फैब्रिक में है और काफ़ी अच्छा कपड़ा है इस kurti का। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये मैंने आजियो से मंगाई थी। तो चलिए आइए अब मैं आपको इसका ओरिजिनल लुक दिखाती हूँ कि kurti कैसी है। इसमें मैंने बस खाली सैंडल को इंक्लूड किया है और मैंने यहाँ पर ये ज्वेलरी, ऑक्सीडाइज ज्वेलरी को इंक्लूड किया है। तो इस kurti का लुक कुछ ऐसा है देखने में। जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाया कि ये kurti मुझे लूज़ थी तो बट इसमें बेल्ट आई थी तो मैंने वो लगा ली है। बट अगर आपके पास ऐसी कोई kurti है जो लूज़ है और अगर आपके पास बेल्ट नहीं है तो आप बेल्ट बनाना सीख सकते हैं बहुत ईजी तरीके से। ये जो ऊपर स्क्रीन पर आपके सामने पिक्चर शो हो रही है ये diy बेल्ट का वीडियो है। इसका लिंक मैं ऊपर आप, आपको आई बटन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से बेल्ट बनाना सीख सकते हैं और अपनी kurti को बेल्ट के थ्रू एक नया लुक दे सकते हैं। तो आइए अब चलते हैं लुक नंबर टू की तरफ। लुक नंबर टू में मैंने यहाँ पर मेरे पास एक स्कर्ट थी, लॉन्ग स्कर्ट, उसको मैंने इंक्लूड किया है। इसको मैंने अंदर से पहना है तो ये काफ़ी एक kurti का अच्छा लुक रेडी हो चुका है। और ज्वेलरी में मैंने यहाँ पर ऑक्सीडाइज ज्वेलरी को इंक्लूड किया है, इयरिंग्स, नेक पीस और बैंगल्स। और kurti को मैंने यहाँ पर टक इन कर लिया है, तो ये भी हमारा एक डिफरेंट लुक रेडी हो चुका है। और स्कर्ट की जगह पर अगर आपके पास कोई लहंगा है तो उसको भी आप इंक्लूड कर सकते हैं, कोई वर्क वाला लहंगा है तो वो भी काफ़ी अच्छा लगेगा। तो चलिए आइए अब चलते हैं लुक नंबर थ्री की तरफ। लुक नंबर थ्री में मैंने यहाँ पर अपनी ये लॉन्ग स्कर्ट को पेयर किया है। इसमें रेड कलर के फ्लावर हैं तो इस kurti के साथ ये भी काफ़ी अच्छी लग रही है। इस स्कर्ट को मैंने अपने एक वीडियो में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से स्टाइल करके दिखाया है। इसका लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं अगर आप देखना चाहते हैं। और यहाँ पर बस मैंने यहाँ पर ये ज्वेलरी चेंज की है, मल्टी कलर की ज्वेलरी, तो आपका ये कैजुअल लुक रेडी हो चुका है। यहाँ पर अंदर मैंने कोई लेगिंग या स्कर्ट नहीं पहनी है, एक कैजुअल सा लुक दिया है तो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये भी। चलिए आइए अब चलते हैं लुक नंबर फाइव की तरफ। लुक नंबर फाइव में मैंने बिल्कुल चेंज किया, इसको मैंने एक एथनिक लुक दिया है और ये काफ़ी पार्टी वेयर लुक है। इसको आप अपने किसी भी पार्टी में या शादी में यूज़ कर सकते हैं, किसी की इंगेजमेंट हो तो वहाँ पर भी आप, और इस लुक को आप navratri के लिए भी ट्राई कर सकते हैं।
अगर आप नवरात्रि के टाइम में गरबा करने के लिए या किसी भी डांडिया नाइट में जा रहे हैं तो वहाँ पर भी आप इस लुक को डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसके साथ पर्ल वाली ज्वेलरी को इंक्लूड किया है, वही नेक पीस, इयरिंग्स और बैंगल को। और यहाँ पर मैंने दुपट्टे को साइड दुपट्टा लिया है। तो बिल्कुल हमारा एक एथनिक लुक रेडी हो चुका है। तो डेफिनेटली आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप डांडिया नाइट में जाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट लुक है उसके लिए ये। इससे पहले भी मैंने इस लुक को क्रिएट किया है, बस मैंने बाकी सारी चीज़ें सेम रखी थी और मैंने यहाँ पर ब्लू kurti को इंक्लूड किया था। तो एक पार्टी वेयर आपका लुक रेडी हो जाएगा। आपको बस अपनी कोई भी प्लेन kurti लेनी है और कोई भी अपना लहंगा या शरारा और दुपट्टे के साथ ज्वेलरी को इंक्लूड करना है। तो चलिए आइए अब चलते हैं लुक नंबर सिक्स की तरफ। लुक नंबर सिक्स में मैंने बिल्कुल डिफरेंट चेंजेस कर दिए हैं। यहाँ पर मैंने अपना एक रैपरॉन यूज़ किया है। इस रैपरॉन को आप अपनी इस kurti के अंदर टक इन करके भी पहन सकते हैं और kurti को बाहर करके भी इस रैपरॉन का यूज़ कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने अपने एक लुक को क्रिएट करने के लिए ब्लू kurti के साथ इस रैपरॉन को पेयर किया था। इस रैपरॉन को मैं कई तरीके से स्टाइल करती हूँ, जैसे कि kurti के साथ, टॉप के साथ या फिर शर्ट के साथ या फिर अपने किसी भी क्रॉप टॉप के साथ। तो चलिए आइए अब चलते हैं लुक नंबर सेवन की तरफ। लुक नंबर सेवन में मैंने यहाँ पर ये गोल्डन कलर की जैकेट का यूज़ किया है। ये जैकेट मैंने अपने एक ब्लाउज़ के कपड़े से बनवाई है। मेरे पास ये ब्लैक और गोल्डन कलर का ब्लाउज़ का कपड़ा था, बट मुझे इस कपड़े में ब्लाउज़ नहीं बनवाना था, तो मैंने इस टाइप की जैकेट बनवा ली है। तो देखिए जैकेट बनाने के बाद भी ये कितनी ब्यूटीफुल लग रही है जैकेट, और कोई भी नहीं कहेगा कि ब्लाउज़ के कपड़े से जैकेट बनवाई है। अगर आपके पास भी इस टाइप का कोई भी ब्लाउज़ पीस पड़ा हो तो इस टाइप की जैकेट बनवा के आप अपने kurti के साथ पेयर कर सकते हैं। लुक नंबर एट में बस मैंने यहाँ पर जैकेट को चेंज किया, अपनी गोल्डन जैकेट की जगह पर ब्लैक वाली जैकेट पहनी है। और अगर आपके पास यहाँ पर कोई ब्लैक कलर का स्कर्ट या ब्लैक कलर का कोई भी लहंगा हो तो उसको भी आप kurti के नीचे पेयर कर सकते हैं। लुक नंबर नाइन को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अपनी एक और kurti को इंक्लूड किया है। ये kurti मेरी ऊपर से नीचे तक बटन वाली kurti है। अगर आपके पास इस टाइप की kurti नहीं है तो अपने वार्डरोब में इस टाइप की kurti ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा। इस kurti को आप तीन तरीके से पेयर कर सकते हैं, एक kurti के तरीके से, एक ड्रेस के जैसे और एक श्रग के जैसे आप इस kurti को यूज़ कर सकते हैं। ये kurti मैंने ट्रेंड से ली थी। इस टाइप की kurti को आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से स्टाइल कर सकते हैं, जीन्स के साथ, स्कर्ट के साथ, as a kurti, as a dress या फिर अपने किसी भी पुराने लहंगे के साथ इस kurti को स्टाइल कर सकते हैं आप। तो चलिए आइए अब चलते हैं लुक नंबर टेन में। लुक नंबर टेन में मैंने यहाँ पर अपनी इस kurti के साथ बस एक श्रग को इंक्लूड किया है और हमारा ये लुक रेडी हो गया है बिल्कुल। तो लुक नंबर एलेवन को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर अपना ये स्टॉल लिया है। ये स्टॉल मेरा नीचे से जॉइंट है और ये एक नेट फैब्रिक में स्टॉल है, तो उसी को मैं यूज़ करने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने इसको साइड पार्ट में करके डाला है। इसको हम दो तीन तरीके से डाल सकते हैं स्टॉल्स को। तो यहाँ पर मैं आपको एक दूसरा स्टाइल और बता रही हूँ। इस तरीके से भी आप किसी भी प्लेन kurti के साथ इस टाइप के स्टॉल को डाल सकते हैं अपने।
अगर आपके पास स्टॉल नहीं है, उसकी जगह पर आप अपना कोई भी स्कार्फ या दुपट्टा भी ले सकते हैं, उससे भी आप ये लुक क्रिएट कर सकते हैं। और प्लेन kurti के साथ डिफरेंट डिफरेंट तरह के लुक्स कैसे क्रिएट करते हैं, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है जो आपको स्क्रीन पर पिक्चर शो हो रही है। इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में दे दूँगी, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो। तो चलिए आइए अब चलते हैं नेक्स्ट लुक की तरफ। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर दुपट्टे को इंक्लूड किया है। मैंने यहाँ पर ये ग्रे कलर का बॉर्डर वाला दुपट्टा लिया है। अगर आपकी प्लेन kurti है तो आप कोई भी प्रिंटेड दुपट्टा भी ले सकते हैं, अगर आपके पास बॉर्डर वाला दुपट्टा नहीं है तो। देखिए एक दुपट्टे को इंक्लूड करके हमने एक डिफरेंट लुक क्रिएट कर लिया है। तो चलिए आइए अब चलते हैं नेक्स्ट लुक की तरफ। नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर ये रेड कलर की kurti के ऊपर रेड कलर के चेक वाला श्रग लिया है अपना। मेरे पास बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर के श्रग हैं, तो मैं अपनी किसी भी प्लेन kurti के साथ अपने श्रग को इंक्लूड कर लेती हूँ। इस श्रग को मैं अपने जीन्स टॉप के साथ भी पेयर करती हूँ और उसके साथ भी काफ़ी अच्छा लगता है ये श्रग। तो उसी तरीके से नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए भी यहाँ पर मैंने अपना डिफरेंट कलर का श्रग को इंक्लूड किया है। ये मेरे पास एक ब्लू और येलो कलर के फ्लावर में श्रग है और इसी को मैंने इस रेड कलर की kurti के साथ इंक्लूड किया है। और मैंने यहाँ पर ब्लू कलर के टेसल इयरिंग्स को इंक्लूड किया है और वाइट रिंग की वैली को। तो हमारा ये लुक भी कंप्लीट हो चुका है। तो नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर kurti के साथ अपना ये गोल्डन कलर का स्कर्ट लिया है। तो इस टाइप का लुक आप नवरात्रि में क्रिएट कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी होली के बाद नवरात्रि आ रहे हैं, तो नवरात्रि में आप अगर डांडिया के लिए अपनी कोई ज्वेलरी बनाना चाहते हैं मल्टी कलर की, तो उस पर स्क्रीन पर जो आपके सामने पिक्चर शो हो रही है इस टाइप की ज्वेलरी आप बना सकते हैं। इसका वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन में और वीडियो के एंड में दे दूँगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट लुक को क्रिएट करने के लिए मैंने यहाँ पर बस अपने उसी स्कर्ट के साथ गोल्डन कलर की साड़ी का यूज़ किया है। साड़ी के साथ मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है, अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में दे दूँगी, आप जाके चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पल्लू की प्लीट्स ऑलरेडी बना ली हैं और एक राउंड घुमाते हुए पूरी साड़ी को हम फ्रंट में ले आएंगे। फ्रंट में लेने के बाद हम साड़ी की प्लीट्स को बनाएंगे। साड़ी का जो एंड वाला पार्ट है उसका जो कॉर्नर वाला पार्ट को लेते हुए हम सारी प्लीट्स को एक साथ गैदर कर लेंगे और प्लीट्स को एक साथ गैदर करने के बाद इसको हम बैक साइड में टक कर लेंगे और सेफ्टी पिन से यहाँ पर हम सिक्योर कर लेंगे, जिससे कि हमारी साड़ी बाहर ना निकले। और सेफ्टी पिन से सिक्योर करने के बाद हम फ्रंट में वापस अपनी पूरी साड़ी को एक साथ गैदर कर लेंगे और बाकी सारी प्लीट्स भी आगे हम फ्रंट में बना लेंगे। तो सारी प्लीट्स को एक साथ गैदर करने के बाद हम अच्छे से अरेंज कर लेंगे। अरेंज करने के बाद हम इसे फ्रंट में ही सेफ्टी पिन से सिक्योर कर लेंगे, बेली बटन के बीचों बीच हम टक कर लेंगे। और यहाँ पर हमारा एक फ्लेरी सा एकदम फूला फूला एक जो लुक आ जाएगा, क्योंकि हमने नीचे अंदर यहाँ पर स्कर्ट पहनी है, उसकी वजह से काफ़ी अच्छा लुक आएगा साड़ी का। हमारी saree draping का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, तो अभी आप इसका फाइनल लुक देख रहे हैं। मुझे पर्सनली ये वाला लुक काफ़ी अच्छा लगा है और मैंने लास्ट इस ड्रेपिंग को अपनी एनिवर्सरी में इस टाइप की साड़ी लुक को क्रिएट किया था। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी नवरात्रि आ रहे हैं, तो डांडिया के लिए अगर आप कोई लुक क्रिएट करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर आपको जो पिक्चर शो हो रही है, इस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में दे दूँगी, तो आप जाके चेक कर सकते हैं अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं।
तो मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं ऐसे नहीं करते, आवाज़ नहीं करो। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरा वीडियो फ़र्स्ट टाइम देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है और इसमें से सबसे अच्छा लुक आपको कौन सा लगा है। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.